ये तस्वीरें देखिए जो मेरे विंडो में चल रहे हैं। ये दीक्षा भूमि नागपुर की तस्वीर है, जहां बाबा साहब ने उन्नीस सौ छप्पन में धम्म की दीक्षा ली थी। ये क्यों जरूरी है सोचिए। आज कल जो है वो असोक विजय दशमी है, पांच अक्टूबर मतलब असोक विजय दशमी। सम्राट अशोक ने जब धम्म की दीक्षा ली थी, आप सोचिए कितना ऐसी ऐतिहासिक दिन है ये बहुजनों के लिए। हमारे बाप दादा राजा हुआ करते थे, सम्राट अशोक का धम्म उस धम्म का दिन है जिसकी वजह से दुनिया भर में भारत की पहचान है। जब भारत से बाहर कोई जाता है तो कहता है कि वो बुद्ध की धरती से आया है। जिस पूरा एशिया, कंबोडिया, चीन, जापान, कोरिया, थाईलैंड, वियतनाम, सब जो बुद्धमय भारत है, जहां से बुद्ध गए, श्रीलंका। सोचिए दुनिया में कोई राजा ऐसा नहीं है, सिर्फ दो राजाओं को छोड़कर, एक बुद्धिस्ट कंबोडिया का राजा और एक सम्राट अशोक, जिन्होंने अपने बच्चे को राजा नहीं बनाया, धम्म की तरफ भेजा प्रचार प्रसार के लिए, चाहे वो संघमित्रा हो चाहे महेंद्र हो। सोचिए, राजेंद्र प्रसाद सिंह कहते हैं कि बुद्ध अगर राजपद अपनाते तो लुम्बिनी जानता, धम्म पद अपनाया तो दुनिया जानती है। लेकिन इस टीवी और अखबार की करतूत देखिए, चाहे दीक्षा भूमि हो चाहे भीमा कोरेगांव हो, वो आपको नहीं दिखाएगा। लेकिन नेशनल दस्तक आपको लगातार बहुजन समाज की विरासत, सम्राट अशोक की विरासत, गौरव भारत, गौरवशाली भारत की विरासत, सोने की चिड़िया वाली भारत, और उस भारत का जहां अठारह अठारह यूनिवर्सिटियां हुआ करते थे, नालंदा, तक्षशिला, जब भारत विश्वगुरु था, जब भारत ज्ञान का केंद्र था, तब था जब भारत बुद्धमय भारत था। नमस्कार, मैं shambhu kumar singh और आप देख रहे हैं नेशनल दस्तक। पूरे देश से, पूरी दुनिया से नागपुर में दीक्षा भूमि पर लाखों लोग दीक्षा भूमि पर असोक विजय दशमी के दिन जमा होते हैं। सोचिए, लेकिन कोई टीवी अखबार आपको नहीं दिखाएगा। इस देश में कितना बड़ा भेदभाव है, कितना ज्यादा भेदभाव है। तमाम त्योहारों को दिखाया जाता है, लेकिन सिर्फ उन त्योहारों को नहीं दिखाया जाता है जो भारत की विरासत से जुड़ा है, जो सम्राट अशोक से जुड़ा है, जो चंद्रगुप्त मौर्य से जुड़ा है, जो घनानंद से जुड़ा है, और न जाने प्रसेनजीत से लेकर कितने राजाओं से जुड़ा है। उस धम्म के बारे में नहीं बताया जाता है जिसने पूरे यूरोप, पूरी दुनिया में बुद्ध के विचारों को पहुंचा दिया। इस दुनिया में सबसे ज्यादा पैदल चलकर अपने विचारों को किसी ने पहुंचाया तो वो बुद्ध ने पहुंचाया। सोचिए, पच्चीस सौ साल पहले एक शख्स कह रहा था कि कोई भगवान नहीं है, आप जैसा करेंगे वैसा बनेंगे, अप्त दीपो भव। उसी को धम्म कहते हैं, उसी को बुद्ध का विचार कहते हैं, जिसमें पंचशील का सिद्धांत है। काम, क्रोध, लोभ, मोह, पाप सब पर जिसको नियंत्रण हो उसी को तो पंचशील कहते हैं। वो भारत की महान धरती जब गौरवशाली भारत की धरती, जब सम्राट अशोक का कांधार से लेकर कन्याकुमारी कश्मीर, सबसे बड़ा साम्राज्य सम्राट अशोक का साम्राज्य जो धम्म को मानते थे, जिन्होंने अपने बेटा और बेटी को राजा नहीं बनाया, धम्म की तरफ भेज दिया। सोचिए, उस असोक विजय दशमी की कवरेज नहीं होती है। नागपुर में इंटरनेट डाउन कर दिया जाता है ताकि लाइव ना हो, लेकिन अब ऐसा नहीं हो पाएगा। हजारों बहुजनों के हाथ में कैमरा है, मोबाइल है। सोचिए, संसद के पास बाबा साहब की जयंती के दिन दिल्ली एनसीआर से पूरे देश से लाखों लोग जुड़ते हैं, आपको नहीं दिखाया जाता है। कल असोक विजय दशमी के दिन नागपुर में धम्म दीक्षा के लिए अब तक की खबर है, आवाज इंडिया टीवी की माने तो पचास हजार लोगों ने धम्म की दीक्षा ले ली है। कल पांच अक्टूबर को धम्म दिवस है। ये तस्वीरें वहीं की सबूत हैं, कोई नहीं दिखाएगा आपको। दिन भर हम कल आपको नागपुर से तमाम तस्वीरें दिखाएंगे। लेकिन सोचिए कि क्यों टीवी अखबार फूले, पेरियार, अंबेडकर, बुद्ध, रविदास, कबीर की विचारधारा से लोगों को दूर रखता है। इसलिए मैं कहता हूं कि बहुजन समाज ने अपना टीवी अखबार नहीं बनाया। सोचिए, एक बार में बाबा साहब ने उन्नीस सौ छप्पन में पांच लाख लोगों को धम्म की दीक्षा दी थी। उनका सपना था कि भारत को बुद्धमय भारत बनाएंगे। बुद्धमय भारत का मतलब जहां से संविधान आया है, जिसमें इक्वालिटी, फ्रेटर्निटी की बात है, समानता की बात है, बराबरी की बात है। लेकिन सोचिए, एक साजिश के तहत टीवी अखबार, क्या इस देश में टीवी अखबार के पास पैसा नहीं है, संसाधन नहीं है? वो आपके विचारों की कदर नहीं करता। इस देश के बहुजनों को जितना जल्दी हो टीवी अखबार देखना छोड़ देना चाहिए। सोचिए, किसी आयोजन में दस लाख से ज्यादा लोग जुटते हो नागपुर में और वो टीवी अखबार के लिए खबर नहीं है। कितनी बड़ी विडंबना है। इस देश में तमाम धर्मों की खबरों को दिखाया जाता है सिवाय बुद्ध के विचारों को, सिवाय बुद्ध के धर्म को। क्यों? एक बड़ी साजिश है। इस देश में जानबूझकर घोषित कर दिया गया कि बुद्धिस्ट, बुद्धिज्म मतलब शेड्यूल कास्ट। इस देश में ओबीसी को बरगलाया गया, सम्राट अशोक के वंशजों को बरगलाया गया, प्रसेनजीत के वंशजों को बरगलाया गया, मौर्य वंश के वंशजों को बरगलाया गया, घनानंद के वंशजों को बरगलाया गया, तक्षशिला, नालंदा, विक्रमशिला जैसी यूनिवर्सिटी के लोगों को बरगलाया गया। ये जो बुद्धिज्म है वो क्षत्रिय थे, वही देश के राजा थे, चाहे उदा देवी पासी हो, चाहे तिलका मांझी हो, सब लोग बुद्ध में भारत के प्रतीक थे। जो इस देश के मूल निवासी थे, जो आदिवासी थे, जो आदिवासी हैं, पिछड़े हैं, दलित हैं, जिनको धर्म ने, जिनको सनातन धर्म में शूद्र और अछूत कहा गया, जिसको बाबा साहब ने संविधान में S C, S T, OBC कहा है, उनका यह धर्म था।
जो आज किसान जातियां हैं उनका यह धम्म था और किस तरह से उसको मटियामेट कर दिया गया। लेकिन धीरे धीरे जैसे जैसे बहुजन समाज के लोग, S C, S T, O B C, minority, किसान जातियां पढ़ते लिखते जा रहे हैं, वैसे वैसे धम्म की तरफ बढ़ते जा रहे हैं। सोनेलाल पटेल, मान्यवर कांसीराम, पेरियार ललई सिंह यादव, जगदेव प्रसाद, सम्राट अशोक, तमाम बड़े विभूतियों ने धम्म को अपनाया। उसी का प्रतीक है नागपुर का दीक्षा भूमि। लेकिन कोई टीवी अखबार आपको नहीं दिखाएगा, नेशनल दस्तक आपको दिन भर दिखाएगा। मेरा नंबर है 9911031065, यही व्हाट्सअप नंबर है। जो भी लोग नागपुर से हैं हमारे साथ 10 से 11 के बीच लाइव जुड़ सकते हैं नागपुर से। और आप चाहें तो इस नंबर व्हाट्सएप पर अपना वीडियो भेज सकते हैं। अगर आप नागपुर दीक्षा भूमि में हैं, आप कोई वीडियो भेजना चाहते हैं तो इस नंबर पर भेज सकते हैं। मैं आपसे गुजारिश कर रहा हूं कि कॉल ना करें, आप व्हाट्सएप करें हमें वीडियो, हम सारे वीडियो को लगाएंगे, दिखाएंगे। प्लीज कॉल ना करें। मैं फिर कह रहा हूं, भारत एक दिन बुद्ध में भारत होगा, क्योंकि जो बुद्धिज्म है, जो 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 धम्म है, वो वे ऑफ लाइफ है। भारत की संस्कृति है, भारत की विरासत है, भारत का इतिहास है, जिसको बहुत सारे अताताइयों ने, बहुत सारे हमलावरों ने खत्म कर दिया। लेकिन सोचिए, मैं बुद्ध में भारत की जब बात कहता हूं तो वो भारत जिसमें समानता हो, बराबरी हो, जिसमें किसी तरह का भेदभाव न हो, जिसमें घर में ताला न लगता हो, वो भारत जिसकी दुनिया में डंका बजता हो, जो विश्वगुरु हो, जिसको वो भारत जिसमें सोने का व्यापार होता था, मसालों का व्यापार होता था, भारत सोने की चिड़िया कहलाती थी। उसी बुद्ध में भारत का सपना डॉक्टर अंबेडकर ने देखा था। उसी बुद्ध में भारत का सपना सोनेलाल पटेल ने देखा था, मान्यवर कांसीराम साहब ने देखा था। उसी बुद्ध में भारत का सपना जगदेव बाबू ने देखा था। उसी बुद्ध में भारत का सपना इस देश के तमाम बहुजन समाज के लोगों ने देखा है। मैं फिर कह रहा हूं, पूरी दुनिया में भारत की पहचान बुद्ध से है। जब हमारे राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री जाते हैं तो कहते हैं कि मैं बुद्ध की धरती से आया हूं। और उसी धम्म को, उसी दीक्षा भूमि नागपुर को, जिसको बाबा साहब ने 1956 में दोबारा जीवित किया, जिसको खत्म कर दिया गया था, टीवी अखबार आपके साथ सौतेला व्यवहार करता है, वो आपको नहीं दिखाता है, वो आपको नहीं बताएगा। 1956 से दीक्षा भूमि पर हर साल लाखों लोग आते हैं। जिस देश में छोटे-छोटे त्योहारों को मीडिया दिखाता है, बाबा साहब की जयंती हो, 3-4 बड़े धर्मस्थल हैं जो बाबा साहब के नाम से मैं मानता हूं, उनकी चैत्य भूमि, उनकी दीक्षा भूमि, उनकी कर्म भूमि, उनकी संकल्प भूमि। जो संकल्प भूमि मतलब गुजरात, दीक्षा भूमि मतलब नागपुर, चैत्य भूमि मतलब मुंबई, और उनका जन्मभूमि मतलब महोबा। इसको नहीं दिखाता है। बहुजनों के 4 तीर्थस्थल, बुद्ध जहां पर निर्वाण को प्राप्त हुए कुशीनगर, बुद्ध जहां उनको ज्ञान मिला गया, बुद्ध जहां पैदा हुए लुम्बिनी, और बुद्ध जहां ने जिस जहां जिन्होंने पहली शिक्षा दी सारनाथ। इसको रट लीजिए, याद कर लीजिए। मैं फिर कह रहा हूं कि बुद्धिज्म, बुद्ध एक धम्म है, एक वे ऑफ लाइफ है जिसमें बराबरी है, समानता है, कोई ऊंच नीच नहीं है, कोई भेदभाव नहीं है। और जब भारत बुद्धमय भारत था तो भारत सोने की चिड़िया थी। तब भारत की भाषा प्राकृत, प्राकृत हुआ करती थी। और सोचिए किस तरह से सम्राट अशोक के तमाम प्रतीकों को डॉक्टर अंबेडकर ने संविधान में लिया है। पाली और प्राकृत को किस तरह से खत्म किया गया, पत्थरों पर उकेरे गए हैं ये लिपियां, खत्म नहीं हो सकता है। बाबा साहब ने उन्नीस सौ छप्पन में इसी बुद्ध में भारत का सपना देखा था और ये तमाम तस्वीरें मैं उसी नागपुर से दिखा रहा हूं। आप लोग अगर नागपुर में हैं, दीक्षा भूमि में हैं, तो हमारे व्हाट्सएप नंबर पर जरूर वीडियो भेजिए, हम आपकी वीडियो को दिखाएंगे, क्योंकि सोशल मीडिया ही bahujanmedia है। शुक्रिया।
नेशनल दस्तक की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।